Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो क्या हाल है बच्चों, मौज मस्ती हो रही है कि नहीं? अगर नहीं हो रही तो कोई दिक्कत नहीं, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ unit 4, जिसमें आज हम पढ़ेंगे वाई पोएम एकदम मौज मस्ती के साथ, है ना। तो मौज मस्ती होती रहनी चाहिए क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो मौज मस्ती में पढ़ते हैं वाई पोएम और पूरी मस्ती से समझते हैं। तो एज ऑलवेज पहले मैं करूंगा रीड और आप मेरे साथ करोगे रीड, ठीक है। कोई बच्चा, किसी भी बच्चे को शैतानी नहीं करनी है, सबको रीड करना है, ठीक है। चलो अब मैं रीड करूंगा, आप भी साथ साथ रीड करो, फिर हम समझेंगे। I know a curious little boy who is ask, always asking why, why this, why that, why then, why now, why not, why by the by. मतलब वो पूछ पूछ के परेशान कर देता है। अभी अच्छे समझेंगे। He wants to know why wood should swim, why lead and marble sink, why sun should shine and wind should blow, and why we eat and drink. He wants to know what makes the clouds and why they cross the sky, why sinks the sun behind the hill and why the flowers die. Some of these whys are not too hard to answer if you will try. Others no one ever yet has found the reason why. Hello ji, I think poem तो आपकी लो चक दे फट्टे, पोएम खत्म हो गई। मैंने सोचा यार और बची है, बट पोएम तो खत्म हो गई, इतनी इजी। अभी चलो आपको फिर इसको समझाते हैं, है ना। चलो अब इसको समझते हैं। तो पहली लाइन है I know a curious little boy, यानी कि पोएट कह रहा है कि मैं जानता हूं एक बड़े क्यूरियस लिटिल बॉय को। क्यूरियस कौन होता है? जिसको हर चीज़ पूछनी होती है, जो बहुत सवाल पूछता है, उसे कहते हैं क्यूरियस। तो वो एक ऐसे बच्चे को जानता है जो बहुत क्यूरियस है, जो कि हमेशा पूछता रहता है क्यों, why this, ऐसा क्यों, वैसा क्यों, कहाँ पर, कब, कैसे, कब तक, मतलब हर चीज़ सवाल पूछता रहता है। क्यों नहीं, why by the by, मतलब कब तक, किसके द्वारा, किसने करा, सब कुछ वो पूछता रहता है। He wants to know why wood should swim, वो जानना चाहता है कि जो लकड़ी होती है वो तैरती कैसे है, और लेड एंड मार्बल सिंक, और कुछ पत्थर होता है ना मार्बल का और लेड का, वो उसको पानी में डालो तो वो डूब जाता है। मतलब उसके बहुत सारे सवाल हैं, वो अलग-अलग सवाल पूछता है कि कभी वुड मैं देखता हूँ तो वुड स्विम करता है और वो डूब जाता है, ऐसा क्यों। Why sun should shine and wind should blow, वो बोलता है कि ये जो सूरज है हमेशा चमकता ही क्यों है और विंड हमेशा क्यों बहती है। And why we eat and drink, और हम खाना क्यों खाते हैं और हम पानी क्यों पीते हैं। He wants to know what makes the cloud, वो जानना चाहता है कि बादल किससे बनते हैं और कौन बनाता है उनको। And why they cross the sky, और वो स्काई में क्यों चलते रहते हैं।
Why sinks the sun behind the hill. अब आपने देखा होगा पहाड़ों के पीछे सूरज डूबता है, तो वो उनके पीछे क्यों डूबता है? और फ्लावर्स डाई क्यों जाते हैं, मतलब फ्लावर्स कुछ दिन बाद मर क्यों जाते हैं, हमेशा क्यों नहीं वो जिंदा रहते? Some of these whys are not too hard. अब पोएट कह रहा है इनमें से कुछ सवाल तो ऐसे हैं जिनका आस-, मतलब आंसर देना बहुत ईजी है। एग्जाम्पल के लिए हम क्यों खाते हैं, क्योंकि हमें भूख लगती है। हम ड्रिंक क्यों करते हैं, मतलब पानी क्यों पीते हैं, क्योंकि हमको प्यास लगती है, हमारी बॉडी की नीड है। But others no one ever yet has found the reason why. But कुछ शायद ऐसे हैं जिनका रीज़न आज तक दुनिया में कोई नहीं ढूंढ पाया, जैसे कि, कि सन सिंक क्यों होता है पहाड़ों के पीछे। तो इस तरीके के सवाल आज तक कोई नहीं ढूंढ पाया। तो कैसी लगी आपको ये छोटी सी पोएम? अच्छी लगी ना? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करे बिना कोई कहीं नहीं जा रहा है, ओके? और अगर अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब करा है, वेरी बैड यार, वेरी बैड। अगली वीडियो आपकी होने वाली है alice in wonderland कहानी के ऊपर। कहानियां तो आपकी फेवरेट है ना, तो फटाफट से पहुंच जाओ नेक्स्ट वीडियो में और उसको भी अभी के अभी देख डालो, है ना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।